जो कि मेरे पास डिवाइस है ये है Samsung M21 और इसमें आपको वन you आई का सपोर्ट मिल जाता है और Android 10 out of the box मिल जाता है। तो सबसे पहले मैं डिवाइस की स्पेक्स वगैरह दिखा देता हूँ कि मतलब क्या कुछ मिलता है। Soft about phone Galaxy M twenty one है और इसके अंदर आपको वन you आई टू पॉइंट ओ और एंड्रॉयड टेन मिल जाता है। तो बहुत सारे लोग पूछ रहे थे कि इसमें आप डुअल ऐप कैसे यूज़ कर सकते हैं। जैसे आपको मी यू आई के फ़ोनों में, रेडमी और शाओमी के फ़ोनों में ऑप्शन मिल जाता है डुअल ऐप्स का, वो आप samsung के फ़ोन में कैसे इनेबल कर सकते हैं। तो इस फ़ोन में भी ये फीचर दिया तो गया है डुअल ऐप्स का, लेकिन थोड़ा दिक्कत ये है कि आप हर एक ऐप का डुअल ऐप नहीं बना सकते, केवल कुछ सेलेक्टेड ऐप्स हैं उन्हीं का आप डुअल ऐप यूज़ कर सकते हैं। तो इस वीडियो में बता दूंगा किस किस ऐप का आप डुअल ऐप यूज़ कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको सबसे पहले सेटिंग्स में जाना है, फिर आप सेटिंग्स में स्क्रॉल करके नीचे जाना आपको एडवांस फीचर में। तो देख सकते हैं ये advance feature. Advance feature open करेंगे तो नीचे लास्ट में आपको डुअल मैसेंजर का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर उसको ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पे वो सेलेक्टेड ऐप्स आ जाएंगे जिनका आप डुअल ऐप बना सकते हैं। जो मैसेज जिससे आप सेंड कर सकते हैं उन्हीं ऐप्स का आप डुअल बना सकते हैं और किसी ऐप का आप डुअल ऐप्स नहीं बना सकते। जैसे कि व्हाट्सएप, स्नैपचैट, फेसबुक, वीचैट, टेलीग्राम। तो ये कुछ सेलेक्टेड ऐप्स हैं जिनका डुअल ऐप इस फ़ोन में अवेलेबल है। तो जिसको भी बनाना है सिंपली उसको इनेबल कर दीजिए। तो install a second copy of WhatsApp install, देख सकते हैं, कंफर्म। तो जो भी डुअल ऐप बनाएंगे तो उसके लिए पूछेगा कि जो कॉन्टैक्ट है उसके लिए अलग से आप यूज़ करना चाहते हैं या फिर जो फ़ोन में पड़े हैं वही यूज़ करना चाहते हैं। तो इसको ऑन करेंगे तो बोलेगा कॉन्टैक्ट सेलेक्ट कीजिए जो उस ऐप में केवल शो होंगे, बाकी दूसरे ऐप में आपको सारे शो होंगे, लेकिन जो डुअल ऐप बना रहे हैं उसमें कुछ सेलेक्टेड कॉन्टैक्ट शो होंगे। तो ऐसे आप लोग सेलेक्ट वगैरह कर सकते हैं। तो मैं भी कुछ सेलेक्ट कर देता हूँ, एक सेलेक्ट कर दिया मैंने, कोई सा भी रैंडम, और डन। तो देख सकते हैं यहाँ पे एक व्हाट्सएप, एक व्हाट्सएप मेरा ये रहा और दूसरा ये रहा। तो यहाँ पे दो व्हाट्सएप आ चुके हैं, एक ये रहा व्हाट्सएप, एक ये रहा। तो इसको जैसे ओपन करूँगा, इसमें मेरे ख्याल से दोबारा रजिस्ट्रेशन के लिए पूछना चाहिए इसको। एक तो मेरा ऑलरेडी रजिस्टर है वो भी दिखा दूंगा। ओपन नहीं हुआ, सॉरी, क्रैश हो गया ऐप ही। तो देख सकते हैं यहाँ सेकंड बारी ओपन करने पे ओपन हो चुका है। एग्री एंड कंटिन्यू का ऑप्शन आ रहा है। जैसे ही एग्री करूँगा तो फ़ोन नंबर वगैरह ऐड करने को बोलेगा। और जो भी आप डुअल ऐप बनाएंगे उसमें कॉर्नर में आपको ये ऑरेंज कलर का साइन है दिख जाएगा कि ये डुअल ऐप यूज़ कर रहे हैं। और बाकी ओरिजिनल व्हाट्सएप जो है ये तो डुअल वाला है, ओरिजिनल यहाँ पे पड़ा है। तो ऐसे आप लोग डुअल मैसेंजर का यूज़ कर सकते हैं samsung के फ़ोन में। केवल मैसेजिंग ऐप है जितने भी और जो सपोर्ट करते हैं dual apps वो उनकी लिस्ट आ जाएगी।
आपके samsung के फ़ोन में इसको ऑन करते ही, और वहाँ से आप लोग इनेबल कर सकते हैं किसका डुअल बनाना चाहते हैं। बाकी हर एक ऐप का आप डुअल नहीं बना सकते हैं, केवल जो लिस्ट आएगी यहाँ पे उन्हीं का डुअल ऐप यूज़ कर सकते हैं। तो इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। जैसे कि हम बहुत ही जल्दी टेन के सब्स कंप्लीट करने वाले हैं, तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब करके हमारे टेन के सब्स कंप्लीट करवा दीजिए। Thank you दोस्तों।
Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true, but the world is pretty cold. You might need a.